गाइस काफी सारे स्मार्टफोंस का रिव्यू मैं अपने यूट्यूब चैनल पे करता रहता हूँ और हमेशा ही मेरी कोशिस रहती है कि किस तरह से आपको हिमालन गैजट यूट्यूब चैनल पे बैतरिन कंटेंट प्रॉइड किया जाए तो इसे बीच काफी सारे वीडियो यह चीज क्लियर करती है कि हर एक स्मार्टफोन को दो साल तक एंडूड के अपडेट्स मिलेंगे तो डाउट कहां पर आ रहा है तो अभी इस चीज को क्लियर करते हैं अब एक चीज और क्लियर करनी है वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा है उस पे आप क्लिक कर यह स्क्रीन भी आपके स्मार्टफोन की साफ हो जाएगी और फ्यूचर में आपको क्लियर क्लियर कंटेंट भी देखने को मिलते रहेंगे अब दोस्तों जैसा कि आप जानती है सामसंग ने अपने सभी स्मार्टफोन के पोलिसी बनाई हुई है कि दो साल तक एंडूड के अपग्रेट्स देखने को मिलेंगे और यही चीज काफी मतलब इंपोर्टेंट है अगर कोई भी स्मार्टफोन आप सामसंग का यूज करते हो क्योंकि ये बात तो सामसंग ने पहले क्लियर करी दी हुई है अब सामसंग का जो M11 है वहाँ पर एंडूट वालो का वाइट ने वन यूई फोर और एंडूट वालो के लिए च्छापी तो उस टाइम मतलब मैंने चैक किया हर एक वेब साइट पे सामसंग M11 का नाम नहीं है और इसके जो भाइय है उनका नाम है जो कि मतलब सामसंग M11 का नाम नहीं दिया है तो उनका नाम भी देना तो उतनी बड़ी सैंस तो नहीं बनती दी लेकिन यहां पर सामसंग M11 का नाम नहीं था अब यहां पर एक एग्जाम्पल के थू मैं आपको समझाना चाहता हूँ यानि कि M11 M10 का सक्सेसर था तो M10 M11 का प्रेडिसर हुआ अब यहां पर जो M10 है वो लौंच हुआ था Android 8 के साथ और अभी यह स्मार्टफोन चल रहा है Android 10 पे तो इसी चीज़ से क्लियर हो जाता है कि आपको अब ज्यादा डाउट लेने की जरूरत नहीं है और मेरी मानों सामसंग के M11 को अब Android 12 का अपडेट जरूर मिलेगा क्योंकि सामसंग ने कभी भी अपने स्मार्टफोन के साथ ऐ करता है कि सबसे best example रहेगा आपको इस चीज़ के बारे में समझने के लिए M11 को भी Android अपडेट मिलेगा चाहे कोई आर्टिकल यह चीज़ चापे या नहीं चापे क्योंकि उनके चापने वह तो कोई official चीज़ नहीं कर रहे हैं लेकिन जो official policy है Samsung की वह मैंने आपके सामने य एक लाइक जुरूर किजिए और support करने के लिए आप हमारी वीडियो को continue watch कर सकते हैं Instagram पे भी हमें message कर सकते हैं अगर आपके पास कोई question या problem है बस इतना है इस वीडियो में मैं आपसे मिलता हूं किसी next वीडियो के साथ